दोस्तों welcome back my YouTube channel N K blog. आज मैं आपको इस वीडियो में ऋषिकेश के Top 10 प्लेसेस के बारे में बताने वाला हूँ। ऋषिकेश उत्तराखंड राज्य में स्थित है। ऋषिकेश अपने योग के लिए पूरे विश्व भर में प्रसिद्ध है। ऋषिकेश दिल्ली से लगभग 240 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ऋषिकेश का नज़दीकी रेलवे स्टेशन योग नगरी है, जो ऋषिकेश में ही स्थित है। ऋषिकेश में घूमे जाने वाली 10 सबसे अच्छी जगहें। triveni ghat ganga aarti के लिए प्रसिद्ध ऋषिकेश का एक पवित्र स्थल है। ऋषिकेश शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, त्रि त्रि का मतलब तीन और वेणी का मतलब संगम। त्रिवेणी घाट रेलवे स्टेशन से एक किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ की सुबह और शाम की आरती देखनी ही बनती है।
शरणागत आता यम की त्रास मिटा कर
लक्ष्मण झूला ऋषिकेश में पवित्र गंगा नदी पर बना एक लोहे का पुल है, जो ऋषिकेश का सबसे प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थलों में से एक है। लक्ष्मण झूला गंगा नदी और कई मंदिरों का अद्भुत दृश्य प्रस्तुत करता है। नीलकंठ महादेव मंदिर ऋषिकेश से 32 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह मंदिर हिंदू धर्म के लोगों के लिए एक अलग ही आस्था का केंद्र बना हुआ है। यह मंदिर लगभग 1330 मीटर की ऊंचाई पर एक पहाड़ी पर स्थित है। नीलकंठ महादेव मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। इस मंदिर पर अमृत मंथन के पूरे दृश्य को उकेरा गया हुआ है। यहाँ की शाम की आरती जरूर देखनी चाहिए। परमार्थ निकेतन यह भारत के शीर्ष योगा केंद्रों में से एक है और इस क्षेत्र का सबसे बड़ा आश्रम है, जो पवित्र गंगा नदी के तट तट पर स्थित है। इस आश्रम की स्थापना स्वामी सुखदेवानंद सरस्वती ने की थी। यह आश्रम सभी के लिए खुला है, जिसमें जाति, लिंग, धर्म के आधार पर कोई भेदभाव नहीं है। बीटल आश्रम ऋषिकेश की गलियों से गुजरकर आप पहुंचोगे बी, बीटल आश्रम। यह आश्रम गुरु महर्षि महेश योगी का एक पूर्व आश्रम है। इस जगह पर अंग्रेजी रॉक बैंड ने 1968 में अपने प्रसिद्ध दौर के 50 से अधिक गीतों की रचना की थी, जब से इस आश्रम का नाम बीटल आश्रम पड़ गया।
नीरगढ़ waterfall ऋषिकेश से लगभग सात किलोमीटर की दूरी पर स्थित नीरगढ़ waterfall है। चट्टानों के बीच में से गिरता पानी इस जगह में चार चाँद लगा देता है। नीरगढ़ waterfall तक जाने के लिए आपको डेढ़ किलोमीटर का ट्रैक करना होता है, जिस, जिसे आप 25 से 30 मिनट में तय कर लोगे। नीरगढ़ waterfall का ट्रैक करते समय आपको दो छोटे पुल पार करने होते हैं। इस झरने तक पहुँचने से पहले आपको तीस रुपए की टिकट भी लेनी होगी, उसके बाद ही आप नीरगढ़ waterfall तक जा पाओगे। तेरह मंजिला मंदिर ऋषिकेश का सबसे प्रसिद्ध और खूबसूरत मंदिर तेरह मंजिला मंदिर जो ऋषिकेश में ही स्थित है। यह मंदिर गंगा नदी के तट पर स्थित एक प्रसिद्ध और पवित्र स्थल है। तेरह मंजिला मंदिर को त्र्यंबकेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। इस मंदिर में तेरह मंजिल हैं। प्रति एक मंदिर में हिंदू देवी देवताओं की कई मूर्तियाँ स्थापित हैं। भरत मंदिर भरत मंदिर उत्तराखंड में ऋषिकेश शहर के केंद्र में स्थित भगवान हरिकेश नारायण का एक प्राचीन मंदिर है। यह मंदिर शहर का बहुत पुराना और प्रसिद्ध मंदिर माना जाता है। सत संत गुरु आदि शंकराचार्य ने सात सौ छियासी ईस्वी पूर्व इस मंदिर में बसंत पर्व पीठसीन देवता की मूर्ति को फिर से स्थापित किया था। तब से इस मंदिर का नाम भरत मंदिर पड़ गया। भूतनाथ मंदिर भूतनाथ मंदिर ऋषिकेश में स्थित यह मंदिर भगवान शिव जी को समर्पित है। यह मंदिर तीनों ओर से राजाजी नेशनल पार्क से घिरा हुआ है। भूतनाथ मंदिर में भी सात मंजिला इमारत है। ऐसा कहा जाता है जब भगवान शिव का विवाह होने वाला था तो इसी जगह इसी जगह पर भगवान शिव जी की बारात को ठहराया गया था। जब से इस मंदिर का नाम भूतनाथ मंदिर पड़ गया।
कंजापुरी देवी मंदिर हिंदू धर्म में बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। यह मंदिर एक हज़ार छः सौ छिहत्तर मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। कुंजापुरी देवी मंदिर बावन शक्तिपीठ में से एक है। यह माता सती की जली हुई छाती गिरी थी। कुंजापुरी देवी मंदिर बर्फ से ढके पहाड़ मनमोहक दृश्य प्रदान करता है। kunjapurimandir ऋषिकेश से लगभग 25 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है।